Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 9 जुलाई तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिक जीके भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोड संबंधित यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Former Prime Minister of Japan Shinzo Abe, who is no more now, was awarded the Padma Vibhushan by the Indian government in which year? पूछ रहे हैं कि जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे, जो अब नहीं रहे, को भारत सरकार द्वारा किस वर्ष पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी है 2021, 2021। शिंजो आबे, जिनका जन्म 21 सितंबर 1954 को हुआ और इनकी हत्या कर दी गई 8 जुलाई 2022 को। आपको बता दें, साल 2006 से 2007 और 2012 से 2020 के बीच ये जापान के प्राइम मिनिस्टर रहे। साथ ही लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी यानी कि एलडीपी इसके प्रेसिडेंट भी रहे हैं। आपको जानना चाहिए, जापान के इतिहास में लॉन्गेस्ट सर्वि-, सर्विंग प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। साथ ही वर्ल्ड वॉर टू के समाप्त होने के बाद पैदा हुए पहले जापानीज प्राइम मिनिस्टर भी रहे। आपको जानना चाहिए कि 8 जुलाई 2022 को इनको असैसिनेट कर दिया गया, इनकी हत्या कर दी गई एक युवक के द्वारा जिसका नाम है तेत्सुया यामागामी। इस युवक को कस्टडी में भी ले लिया गया है। आपको जानना चाहिए, भारत ने भी शिंजो आबे की जो हत्या है, इसके इन, इनके जो इनका जो निधन हुआ है, जो इस पर अपना शोक व्यक्त किया है एक दिन के लिए। लिखा है ना, India declared day of state mourning for Shinzo Abe. आप, आपने ये शब्द सुना होगा क्वाड, यानी कि क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, ये शब्द आपने सुना होगा। ये सबसे पहले इन्हीं के द्वारा इसका आइडिया दिया गया था कि एक इस तरह का अलायंस बना, बनाया जाना चाहिए। क्वाड आप सभी जानते हैं, जापान, यूनाइटेड स्टेट्स, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच एक बना हुआ अलायंस है क्वाड, जिसे हम बोलते हैं। 2007 में अबे, शिंजो आबे द्वारा इसको इनिशिएट किया गया था।
हमारे भारत का जो सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है पद्म विभूषण, ये भी शिंजो आबे को साल 2021 में दिया गया था for his exceptional contribution in the field of public affairs. आपको ये भी जानना चाहिए 2014 में ये फर्स्ट जापानीज पीएम बने जो कि हमारे भारत की रिपब्लिक डे परेड के चीफ गेस्ट बने हैं। तो ये सभी जानकारी आपके लिए महत्वपूर्ण है। The Health Ministry announced its decision to reduce the gap between the second dose of the COVID-19 vaccine and the precaution dose to 6 months for all adults. What was the time interval between the mentioned two doses before this? पूछ रहे हैं कि स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी वयस्कों के लिए कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की दूसरी खुराक और एहतियाती खुराक के बीच के अंतर को छः महीने तक कम करने के अपने निर्णय की घोषणा की है। इससे पहले बताई गई दो खुराकों के बीच का समय अंतराल क्या था? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा नाइन मंथ्स। तो हेल्थ मिनिस्ट्री ने यहाँ पर national technical advisory group on immunisation इसकी रिकमेंडेशन पर ये डिसाइड किया है कि जो सेकंड और प्रिकॉशन डोज है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स की, इनके बीच का जो गैप है उसको अब सिक्स मंथ किया जाता है। आपको जानना चाहिए इससे पहले ये सेकंड और प्रिकॉशन डोज जो है कोविड नाइन्टीन इनके बीच का जो टाइम इंटरवल था वो नाइन मंथ्स का था। The G twenty foreign ministers meeting was held in which city? पूछ रहे हैं कि जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की बैठक किस शहर में आयोजित की गई? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है बाली। तो सात और आठ जुलाई को बाली इंडोनेशिया में जी ट्वेंटी फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई है। भारत की ओर से external affairs minister S Jaishankar ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। साथ ही चाइना के foreign minister, US state US secretary of state, Russian foreign minister इसमें शामिल रहे हैं। और जो इंडोनेशिया के फॉरेन मिनिस्टर हैं रेटनो मरसुदी, इन्होंने इस इवेंट को होस्ट किया है। आपको जानना चाहिए कि जी ट्वेंटी समिट 2022 में इंडोनेशिया द्वारा होस्ट की जा रही है, नवंबर के महीने में होस्ट की जाएगी। जी ट्वेंटी के बारे में आपको ये भी जानना चाहिए कि वर्ल्ड जीडीपी का अस्सी परसेंट, अस्सी परसेंट से भी ज़्यादा जो कंट्रीब्यूशन है वो जी ट्वेंटी मेंबर्स द्वारा किया जाता है। इंटरनेशनल ट्रेड में भी पचहत्तर परसेंट जो कंट्रीब्यूशन है वो जी ट्वेंटी मेंबर्स का है। साथ ही वर्ल्ड पॉपुलेशन में भी साठ परसेंट जो कंट्रीब्यूशन है वो जी ट्वेंटी मेंबर्स का है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए इसी साल मई में जो हमारे फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी रहे हैं हर्षवर्धन श्रृंगला, इनको जी ट्वेंटी समिट जो कि भारत होस्ट करेगा जो 2023 में, इसके लिए कोऑर्डिनेटर अपॉइंट किया गया था। अच्छा, जब बात हो रही है जी ट्वेंटी की, आपको ये भी जान लेना चाहिए कि जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है इस बार 2022 में इसकी अध्यक्षता कर रहा है उज्बेकिस्तान, और ये समिट सितंबर महीने में होगी। और आपको जानना चाहिए अगले साल 2023 में भारत एससीओ समिट को होस्ट करेगा।
Which of the following is the host city for the International Police Expo 2022? अंतर्राष्ट्रीय पुलिस एक्सपो 2022 का मेजबान शहर निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है न्यू दिल्ली। तो इंटरनल सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए इंटरनेशनल पुलिस एक्सपो 2022 ये 6 जुलाई को स्टार्ट हुआ प्रगति मैदान न्यू दिल्ली में। इसके तहत लगभग 18 कंट्रीज से भी ज़्यादा के 18 कंट्रीज से भी ज़्यादा के देशों ने यहाँ पर अपनी जो सिक्योरिटी टेक्नोलॉजी है उसको शोकेस किया है। थीम क्या रहा? Importance of new technology for policing and internal security. आपको जानना चाहिए जो इवेंट है ये ऑर्गेनाइज किया गया नेक्स्ट जेन एग्जीबिशंस के द्वारा। अच्छा, न्यू दिल्ली से ही संबंधित आपको ये भी जानना चाहिए कि 5 जुलाई को department of food and public distribution द्वारा एक दिन की national conference on food and nutrition security in India इस समिट को भी ऑर्गेनाइज किया गया दिल्ली में ही। तो दोनों दिल्ली से संबंधित है, याद रखिएगा। The Department of Financial Services of Ministry of Defence has assigned three private sector banks, namely HDFC Bank Limited, ICICI Bank and which bank, to provide the letter of credit and direct bank transfer business for overseas procurement by the Defence Ministry. पूछना कि रक्षा मंत्रालय के वित्तीय सेवा विभाग ने तीन निजी क्षेत्र के बैंकों HDFC bank limited, ICICI bank और किस बैंक को रक्षा मंत्रालय द्वारा विदेशी खरीद के लिए लेटर ऑफ क्रेडिट और डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर व्यवसाय प्रदान करने के लिए चुना है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा एक्सिस बैंक। जानेंगे इसके बारे में, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आने वाले डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज ने तीन public sector bank HDFC bank, ICICI bank और एक्सिस बैंक, इन तीनों को ही चुना है। किस लिए? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस आप सभी जानते हैं कि अलग अलग इक्विपमेंट्स बाय करती है विदेश से, रशिया से, फ्रांस से या फिर और किसी कंट्री से। तो उसके लिए जो भी पूरा ट्रांजैक्शन होता है, फिलहाल जो वो पूरा काम है वो जो पब्लिक सेक्टर बैंक है उनके हाथ में रहता है। तो अब ये काम गवर्नमेंट की ओर से जो ट्रांजैक्शन है, यदि डिफेंस इक्विपमेंट भारत खरीदता है तो वो पूरी जो डील होगी, जो से मॉनेटरी का जो जो ट्रांजैक्शन होगा पैसे का, तो उससे संबंधित जो भी कार्य है वो अब प्राइवेट सेक्टर को भी दिया जा रहा है। तो इसीलिए HDFC bank, ICICI bank और एक्सिस बैंक को यहाँ पर चुना गया है। किस लिए? लेटर ऑफ क्रेडिट प्रोवाइड कराने के लिए, साथ ही डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर बिजनेस के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, till now only authorised public sector banks were utilised to provide these services to Ministry of Defence. अब तक केवल पब्लिक सेक्टर बैंक्स इस तरह की सर्विसेज मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को प्रोवाइड कराया करते थे और पहली बार ऐसा हो रहा है कि प्राइवेट प्राइवेट सेक्टर बैंक्स को इस तरह की सर्विस प्रोवाइड कराने के लिए चुना गया है।
आपको जानना चाहिए कि ये जो बैंक्स हैं इनको 2000 करोड़ रुपए तक की लेटर ऑफ क्रेडिट जो है एलोकेट की जा सकती है कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर, कंकरेंट बेसिस पर, माफ़ कीजिएगा, एक साल के लिए। Prime Minister Narendra Modi inaugurated the Akhil Bharatiya Shiksha Samagam at which place? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस स्थान पर अखर, अखिल भारतीय शिक्षा समागम का उद्घाटन किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, वाराणसी। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने वाराणसी उत्तर प्रदेश में अखिल भारतीय शिक्षा समागम को इनोग्रेट किया है। आपको बता दें 7 से 9 जुलाई तक ये ऑर्गेनाइज किया गया एजुकेशन मिनिस्ट्री द्वारा। किसके साथ मिलकर? यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन यूजीसी और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर। अच्छा, इस सम्मेलन में वाराणसी डिक्लेरेशन को भी एडॉप्ट किया गया। ये वाराणसी डिक्लेरेशन किससे संबंधित है? हायर एजुकेशन से। साथ ही इन्होंने वाराणसी में एलटी कॉलेज में Akshaya Patra mid day meal kitchen को भी इनोग्रेट किया है। साथ ही आपको जानना चाहिए जो ये 3 दिन की शिक्षा समागम है ये 9 थीम्स पर जो है बेस्ड रही है, जो कि हायर एजुकेशन से संबंधित रहे। ये 9 थीम भी आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखे हुए हैं। Which country was slated to host the African Cup of Nations 2023 football tournament? पूछना है कि अफ्रीकी कप ऑफ नेशंस 2023 फुटबॉल टूर्नामेंट की मेजबानी किस देश द्वारा की जानी थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, आइवरी कोस्ट। देखिए Africa cup of Nations AFCON 2023 इसको डिले कर दिया गया है, यानी कि अब ये जो टूर्नामेंट है ये 2024 की शुरुआत में हो सकता है, क्योंकि जिस देश में होना था आइवरी, आइवरी कोस्ट में होना था, आइवरी कोस्ट का जो अफ्रीका के ज़्यादातर रीजन है वहाँ पर काफ़ी हैवी रेनी सीजन चल रहा है, तो इसी वजह से जो ये सेवनटीन्थ एडिशन था अफ्रीका कप ऑफ नेशंस का, इसको अब 2024 तक के लिए पोस्टपोन कर दिया गया है। तो इस बार दो, जो 2023 में इसको आइवरी कोस्ट द्वारा होस्ट किया जाना था, अगले साल इसको 2023 में आइवरी कोस्ट द्वारा होस्ट किया जाना था, लेकिन अब इसको 2024 तक पोस्टपोन कर दिया गया है। आइवरी कोस्ट के बारे में आपको जानना चाहिए कि इसकी कैपिटल यामोसुक्रो है, करेंसी यहाँ की वेस्ट अफ्रीकन सीएफए फ्रैंक है। On July 6, Prime Minister Narendra Modi inaugurated the Golden Jubilee celebrations of which Assamese newspaper? 6 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस असमिया समाचार पत्र के स्वर्ण जयंती समारोह का उद्घाटन किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा, अग्रदूत ग्रुप। देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हाल ही में जो अग्रदूत ग्रुप ऑफ न्यूज़पेपर्स है इनकी गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन को इनोग्रेट किया है। आपको जानना चाहिए अग्रदूत एक एसएमएस बाई वीकली के रूप में स्टार्ट किया गया था। इसको स्टैब्लिश किया गया था कनक सेन डेका द्वारा, जो कि असम के सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और उन्नीस सौ पचानवे में इन्होंने एक अपना डेली न्यूज़पेपर भी लॉन्च किया जिसका नाम था दैनिक अग्रदूत, जिसका नाम है दैनिक अग्रदूत।
Which multinational company acquired Nilachal Ispat Nigam limited N I N L? पूछना है कि नीलाचल इस्पात निगम लिमिटेड का अधिग्रहण किस बहुराष्ट्रीय कंपनी ने किया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा टाटा ग्रुप। तो देखिए नीलाचल इस्पात निगम लिमिटेड का जो प्राइवेटाइजेशन है ये कंप्लीट हो चुका है और इसकी जो बागडोर है वो टाटा ग्रुप की जो फर्म है Tata steel long products T S L P को सौंप दी गई है। आपको बता दें जो करंट गवर्नमेंट है इसका ये सेकंड सक्सेसफुल प्राइवेटाइजेशन है एन आई एन एल का। इससे पहले एयर इंडिया का प्राइवेटाइजेशन भी हो चुका है और वो भी टाटा ग्रुप द्वारा ही ब्रॉड किया गया था। बाकी आपको ये भी जानना चाहिए कि बारह हज़ार एक सौ करोड़ रुपए में बारह हज़ार एक सौ करोड़ रुपए की बिड यहाँ पर लगाई थी टाटा स्टील ने और ये डील इनके नाम कर दी गई थी। आपको जानना चाहिए जो ये नीलाचल इस्पात निगम लिमिटेड है ये चार central public sector enterprise M M T C, N M D C, B H E L, MECON, साथ साथ दो उड़ीसा गवर्नमेंट की P S U O M C, I P I C O L का एक जॉइंट वेंचर है, पर यह काफ़ी लॉस में रहा। Which assembly has passed the salary allowances and pension amendment bills 2022? किस विधानसभा ने वेतन भत्ते और पेंशन संशोधन विधेयक 2022 पारित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है दिल्ली असेंबली। तो दिल्ली असेंबली ने salary allowances and pension amendment bills 2022 को पास कर दिया गया है। इसके तहत जो मिनिस्टर्स हैं, मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली है, chief whip, speaker and deputy speaker, leader of opposition, इनकी जो सैलरी है वो चौवन हज़ार रुपये से बढ़ाकर लगभग नब्बे हज़ार रुपये तक कर दी गई है। अब इस बिल को जो भारत के राष्ट्रपति हैं उनके पास भेजा गया है अप्रूवल के लिए। India has been elected as a member of the Intergovernmental Committee of UNESCO's 2003 Convention for the Safeguarding of the Intangible Cultural Heritage for the 2022-2026 cycle. How many times has India previously served as a member of the ICH committee? तो देखिए क्या पूछ रहे हैं कि भारत को 2022-2026 की जो साइकिल है, जो चक्र है, इसके लिए अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सुरक्षा के लिए यूनेस्को के 2003 सम्मेलन की अंतर सरकारी समिति के सदस्य के रूप में चुना गया है। भारत ने पहले कितनी बार आईसीएच समिति के सदस्य के रूप में कार्य किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए है 2, आईसीएच कमेटी यानी कि इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेज। देखिए 5 से 7 जुलाई 2022 को ninth general assembly of the 2003 convention ये हुआ है यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है पेरिस, यहाँ पर। तो यहाँ पर भारत को जो यूनेस्को की 2003 convention for the safeguarding of the intangible cultural heritage, इसकी जो इंटर गवर्नमेंटल कमेटी है इसके मेंबर के रूप में नियुक्त किया गया 2025 से 2000, 2022 से 2026 साइकिल के लिए, यानी कि चार साल के लिए। आपको जानना चाहिए इससे पहले भी भारत इस इस कमेटी के लिए इलेक्ट हो चुका है दो बार, 2006 से 2010 और 2014 से 2018 के बीच में। तो ये हमारा क्वेश्चन था कि कितनी बार हो चुका है, दो बार हो चुका है इससे पहले भी। आपको जानना चाहिए जो ये intergovernmental committee of the 2003 convention है इसमें 24 मेंबर्स हैं और ये मेंबर्स चार साल के टर्म के लिए चुने जाते हैं। बाकी आपको ये भी जानना चाहिए कि जो representative list of intangible cultural heritage of humanity है इसमें भारत की ओर से 14 एंट्रीज हैं, 14 इंस्क्रिप्शंस हैं और जो बिल्कुल लेटेस्ट इंक्लूड किया गया है वो है दुर्गा पूजा को। साथ ही भारत ने यहाँ पर जो गुजरात का गरबा है इसको भी सबमिट किया है, नॉमिनेट किया है और इसको 2023 में डिस्कस किया जाएगा इस एंट्री को। Property consultant Knight Frank in its latest report titled Active Capital Asia Pacific Rising Capital in Uncertain Times has listed how many Indian cities in the top 20 sustainable cities in the APEC Sustainability Index 2021। ये जो APAC लिखा है इसका मतलब होता है एशिया पैसिफिक। पूछ रहे हैं कि संपत्ति सलाहकार नाइट फ्रैंक ने अपनी नवीनतम report active capital Asia Pacific rising capital in uncertain times में एशिया पैसिफिक सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स 2021 में शीर्ष 20 स्थायी शहरों में कितने भारतीय शहरों को सूचीबद्ध किया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी है फोर। टॉप फाइव यहाँ पर आप देख सकते हैं, Singapore, Sydney, Wellington, Perth, Melbourne. तो ये टॉप फाइव सिटीज़ हैं और यहाँ पर आप भारत की भी देख सकते हैं। चलिए डिटेल में जानेंगे। देखिए प्रॉपर्टी कंसल्टेंट है नाइट फ्रैंक, तो इसने एक अपनी रिपोर्ट जारी की है जिसका टाइटल है active capital Asia Pacific rising capital in uncertain times. तो इसमें इसने चार इंडियन सिटीज़ को शामिल किया है। अगर हम टॉप ट्वेंटी सस्टेनेबल सिटीज़ की बात करें तो उनमें चार इंडियन सिटीज़ में है। कौन कौन सी है? बेंगलुरु, दिल्ली, हैदराबाद एंड मुंबई। तो एक तरह से ये सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स है एशिया पैसिफिक रीजन के लिए। तो इसमें भारत की ओर से जो टॉप पर है वो तो बेंगलुरु है और ओवरऑल रैंक इसकी एशिया पैसिफिक रीजन में फोर्टीन्थ है सस्टेनेबिलिटी के मामले में। और बेंगलुरु ही इकलौती ऐसी इंडियन सिटी है जिसको गोल्ड स्टैंडर्ड कैटेगरी में रखा गया है। उसके बाद फिर दिल्ली है, अगर हम भारतीय सिटी में बात करें तो सेकंड रैंक है और वैसे इसकी सेवनटीन्थ रैंक है एशिया पैसिफिक रीजन में। उसके बाद हैदराबाद है जिसकी एटीन्थ रैंक है और फिर है मुंबई जिसकी ट्वेंटीथ रैंक है। यदि हम बात करें टॉप फाइव सिटीज़ की तो यह है Singapore, Sydney, Wellington, Perth and Melbourne. यहाँ पर 36 सिटीज़ का ये इंडेक्स तैयार किया गया है। किस पर बेस्ड रहा ये index? Urbanisation pressure, climate risk, carbon emission and government initiatives पर। तो ये इसके क्राइटेरिया रहे हैं।
Which country has signed an agreement to supply thermocouples for four power units of the Kudankulam nuclear power plant in Tamil Nadu? पूछ रहे हैं कि किस देश ने तमिलनाडु में कुंदनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र की चार बिजली इकाइयों के लिए थर्मोकपल की आपूर्ति के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी है रशिया। तो देखिए जो रोसाटोम स्टेट कॉरपोरेशन है रशिया की, इसने एक एग्रीमेंट साइन किया है। किस लिए? जो तमिलनाडु में कुंदनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट है, तो इसकी जो चार पावर यूनिट्स हैं उनके लिए थर्मोकपल से सप्लाई करेगा। Name the Union Environment Minister who inaugurated the country's largest online herbarium database, the Indian Virtual Herbarium Web Portal. केंद्रीय पर्यावरण मंत्री का नाम बताइए जिन्होंने देश के सबसे बड़े online herbarium database Indian virtual herbarium web portal का उद्घाटन किया। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी है भूपेंद्र यादव। देखिए यूनियन इन्वायरमेंट मिनिस्टर हैं भूपेंद्र यादव, इन्होंने हाल ही में Indian virtual herbarium web portal जो कि देश का लार्जेस्ट ऑनलाइन हर्बेरियम डेटाबेस है, इसको लॉन्च किया है। तो डेटाबेस आप समझ सकते हैं कि किसी स्पेसिफिक चीज़ के बारे में जानकारी होगी। अब जो ये वेब पोर्टल है इसको डेवलप किया है बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। अच्छा, आपको जानना चाहिए कि हर्बेरियम क्या है। हर्बेरियम क्या होता है? जो प्लांट सैंपल्स होता है ना, उनका कलेक्शन होता है, साथ साथ जो वो प्लांट सैंपल्स हैं उनसे संबंधित डेटा भी उसको प्रिजर्व करके रखते हैं लंबे टाइम के लिए, स्टडी के लिए। तो प्लांट सैंपल्स हैं उनके कलेक्शन को बोलते हैं हर्बेरियम। अब जो ये मटेरियल्स में क्या क्या इंक्लूड हो सकता है? Pressed and mounted plants, seeds, dry fruits, wood section, pollen, microscope slides, silica stored materials, frozen DNA extractions. तो ये सब इसमें ये मटेरियल जो है इसका जो प्रिजर्वेशन होता है उसको बोलते हैं हर्बेरियम। तो एक तरह का डेटाबेस ऑनलाइन किया गया है, यानी कि ऑनलाइन यदि आपको कोई जानकारी चाहिए इनसे संबंधित तो आप उसमें एंट्री करके जो है उससे संबंधित जानकारी ले सकते हैं। National National Conference on the Development of the Space Startup Ecosystem in India was held in which city? पूछना है कि भारत में अंतरिक्ष स्टार्टअप इकोसिस्टम के विकास पर राष्ट्रीय सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा बेंगलुरु। तो देखिए Union Minister of State for Skill Development and Entrepreneurship Rajeev Chandrasekhar, इन्होंने National Conference on the Development of the Space Startup Ecosystem in India इसको इनोग्रेट किया है। कहाँ पर? बेंगलुरु में। ये कॉन्फ्रेंस किसके द्वारा ऑर्गेनाइज की गई? ये की गई एस्ट्रोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के द्वारा। किसके साथ मिलकर? इसरो के साथ मिलकर, New Space India Limited, Indian National Space Promotion and Authorisation Centre, साथ ही डीआरडीओ के साथ मिलकर।
National Conference of Ministers of Sports of States and UTs held in which state? पूछ रहे हैं कि राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के खेल मंत्रियों का राष्ट्रीय सम्मेलन किस राज्य में आयोजित हुआ है? सही आंसर ऑप्शन ए है गुजरात। तो यूनियन स्पोर्ट्स मिनिस्टर अनुराग ठाकुर ने दो दिन का एक National Conference of Ministers of Sports of States and UTs इसको गुजराती केवड़िया में इनोग्रेट किया है। Which country has declared a state of emergency in five northern regions surrounding the Po River amid the worst drought in 70 years? पूछ रहे हैं कि 70 वर्षों में सबसे भीषण सूखे के बीच किस देश ने पो नदी के आसपास के पांच उत्तरी क्षेत्रों में आपातकाल की स्थिति घोषित कर दी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा इटली। तो ये इटली है, ये है पो रिवर। देखिए इटली में जो यहाँ की गवर्नमेंट है, जो पो रिवर है यहाँ की, ये आपको जाना चाहिए, पो रिवर ये इटली में, इटली की लॉन्गेस्ट रिवर है। तो इसके सराउंडिंग में जो फाइव नदर्न रीजन है वहाँ पर इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी है, क्योंकि पिछले सत्तर साल में ऐसा सूखा नहीं देखने को मिला है जैसा सूखा अभी पड़ा हुआ है यहाँ पर। आपको जानना चाहिए जो ये पो रिवर की जो पूरी वैली वाला क्षेत्र है, तो इसमें वीट और राइस ये काफ़ी लगाया जाता है, काफ़ी उगाया जाता है। तो लगभग कंट्री का जो टोटल जो खाद्यान्न है उसका फोर्टी परसेंट इस पो रिवर वैली में ही प्रोड्यूस किया जाता है। और यहीं पर जो है कोई भी रेनफॉल नहीं हुई है, सूखा पड़ा हुआ है, इसलिए इमरजेंसी यहाँ पर डिक्लेयर की गई है। बाकी इटली के बारे में आप जानते हैं कि कैपिटल रोम है, करेंसी यूरो है, प्रेसिडेंट सर्जियो मैटरेला है। Chowalloor Krishnakutty who passed away recently was a noted. Chowalloor Krishnakutty जिनका हाल ही में निधन हो गया, वह एक प्रसिद्ध ऑथर रहे, लिरिसिस्ट रहे और जर्नलिस्ट रहे हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, ऑल ऑफ द अबव। तो चौवलूर कृष्णकुट्टी ये लिरिसिस्ट, ऑथर और जर्नलिस्ट रहे, केरल से थे ये और छियासी वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है। Which one of the following is not among those nominated to the Rajya Sabha recently? निम्नलिखित में से कौन हाल ही में राज्यसभा के लिए मनोनीत हुए लोगों में से एक नहीं है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा कमल हसन। देखिए music maestro Ilaiyaraaja, sports icon PT Usha जिन्हें पयोली एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है, ये मैंने अपने आप से इसमें इंक्लूड किया है, ठीक है, क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जाता है कि पयोली एक्सप्रेस के नाम से किसे जाना जाता है। सही आंसर होगा PT Usha. Screen writer V Vijayendra Prasad और philanthropist and spiritual leader Virendra Hegde, इनको राज्यसभा के लिए नॉमिनेट किया गया है। आपको जानना चाहिए जो इलैयाराजा हैं ये तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं, पीटी उषा केरल से, जो प्रसाद हैं ये तेलंगाना से और हेगड़े कर्नाटक से बिलोंग करते हैं।
आपको ये भी जानना चाहिए कि 7 जुलाई को मुख्तार अब्बास नकवी जो बीजेपी के हैं और आरसीपी सिंह जो कि जेडीयू के हैं, इन्होंने भी यूनियन कैबिनेट से रिज़ाइन कर दिया है, क्योंकि ये राज्यसभा के मेंबर थे और इन राज्यसभा का जो इनका टर्म है वो समाप्त हो गया है 7 जुलाई को। अच्छा, जब इन्होंने रिज़ाइन कर दिया है तो इनके बदले अब किनको ये प्रभार दिया गया है, तो जो women and child development minister हैं स्मृति ईरानी, इनको तो दिया गया है मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स का एडिशनल चार्ज, जो कि पहले मुख्तार अब्बास नकवी के पास था। और जो सिविल एविएशन मिनिस्टर है ज्योतिरादित्य सिंधिया, इनको दिया गया है मिनिस्ट्री ऑफ स्टील का एडिशनल चार्ज, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ स्टील देख रहे थे आरसीपी सिंह। बाकी आपको ये जानना चाहिए कि राज्यसभा के 245 मेंबर्स में से 12 मेंबर को प्रेसिडेंट द्वारा नॉमिनेट किया जाता है गवर्नमेंट की रिकमेंडेशन पर, और ये जो रिकमेंडेशन की जाती है ये आर्टिकल 83 के अकॉर्डिंग की जाती है। तो ऐसे लोग जो literature, science, art, social service इस तरह के क्षेत्र से संबंधित हैं, उन्हें यहाँ पर नॉमिनेट किया जाता है। साथ ही आपको ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट जानना चाहिए कि जो ये नॉमिनेटेड मेंबर हैं, मान लीजिए इनको राज्यसभा के लिए नॉमिनेट कर दिया गया, तो नॉमिनेट होने के बाद अगले छः मंथ के बीच में ये कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। Who has been elected as the new president of Albania? Answer is Bajram Begaj. अच्छा, आप में से कई ने ये समझा था कि अलीबाबा है, अलीबाबा नहीं अल्बानिया पूछा था। OECD projected the global plastic waste to be tripled by 2060. Which is the first telecom service provider to give 4G services in Ladakh region? Jio. Electric two-wheel, two-wheeler maker Ather Energy partnered with which bank for vehicle financing? State Bank of India. Which former Indian cricketer has been appointed brand ambassador of Garud Aerospace? MS Dhoni. European Parliament members have voted to prohibit the sale of new petrol and diesel cars by 2035. Which IIM has joined hands with S Farms India to develop a farmland price index based on the sales and purchases drones purchases done on the platform? Answer is IIM Ahmedabad. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहें। आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देखेंगे। What is hermit seen recently in the news? Guillermo Lasso is the president of which country? Who won the man of the series in India versus Ireland T20 series? Who won the player of the series in India versus England test series that tied by 2-2? एक ही मतलब है मैन ऑफ द सीरीज या फिर player of the series. Union Agriculture Minister Narendra Singh Tomar inaugurated a honey testing lab in which state?
Fintech startup XPay.life, which claims to be India's first blockchain enabled transaction framework, launched its dash services targeted at rural India. तो उसने रूरल इंडिया में अपनी कौन सी सर्विस को लॉन्च किया है ये आपको बताना है। तो छः के छः क्वेश्चंस का आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अच्छा, कोई भी भारत की क्रिकेट में सीरीज़ होती है तो आप ये जरूर देखा करें कि मैन ऑफ की जो मैन ऑफ द सीरीज़ या फिर प्लेयर ऑफ द सीरीज़ किसे मिला है। ये भी देखा गया है कि एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे करंट अफेयर्स को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.